बहुत बड़ा ज़माना welcome back to another video. और आज हम बात करने वाले हैं Maono की तरफ से आने वाला AU-PM420 microphone के बारे में। सो let's start now. ये Microphone मुझे Maono ने सेंड किया है, पर इसका मतलब ये नहीं कि मैं इस वीडियो के अंदर सब कुछ पॉजिटिव पॉजिटिव बोलने वाला हूँ। मैं इसके फ्लॉज भी बताऊंगा आपके और इसके प्रोज भी बताऊंगा, तो दोनों इस वीडियो के अंदर आज हम कवर करने वाले हैं। और आप जो भी आवाज़ सुन रहे हो वो भी इसी Microphone से रिकॉर्ड हो रही है मेरे पीसी के अंदर स्ट्रेट, तो इसके अंदर कोई बीच में प्रोसेसिंग नहीं हो रखी है, सीधा आपको जैसे माइक के अंदर से आवाज़ आती है वैसे सुनाई दे रही है। और इसके ऊपर मैंने पॉप फिल्टर लगाया हुआ है, अगर मैं इसको हटाऊंगा तो फिर आपको मेरे प्लोजिव्स की आवाज़ आएगी, पर एक बार पॉप फिल्टर हटा के दिखा देता हूँ आपको। तो ये आवाज़ इसी माइक से आ रही है। तो सबसे पहले बात करते हैं इस Microphone के बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या मिलता है। आपको दो पॉप फिल्टर्स मिलते हैं, एक होता है मैश वाला और एक सीधा इसके ऊपर लगा सकते हो आप। मैं अभी मैश वाला नहीं यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि वरना आप मेरी शक्ल नहीं देख पाओगे, पर दोनों ही आप यूज़ कर सकते हो, जो भी आपका प्रेफरेंस हो और जो भी आपके रिक्वायरमेंट्स हो। आपको Microphone मिलता है, यूएसबी केबल मिलती है, माइक का स्टैंड मिलता है, शॉक माउंट मिलता है और आपको दो केबल टाइज मिलती हैं ताकि आप इसकी केबल थोड़ी टाइडी कर पाओ। और अगर आपको इस माइक का प्राइस देखना है या फिर आपको खरीदना है तो आप मेरा लिंक यूज़ कर सकते हो, वो एक एफिलिएट लिंक है, तो मुझे थोड़ा सा किकबैक मिलेगा at no extra cost to you. Now बात करते हैं इस Microphone के Features के बारे में। इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है twenty hertz to twenty kilo hertz, मतलब आपका आवाज़ की सारी फ्रीक्वेंसीज पकड़ेगा ये। और यूएसबी माइक है तो ये यूएसबी 5 वोल्ट डीसी से चलता है, तो अगर आप कोई भी यूएसबी डिवाइस से प्लग करोगे जो भी इसको 5 वोल्ट डीसी दे सकता है, तो इसके अंदर आपको आवाज़ सुनाई देगी काफ़ी क्लीन। और अगर आपको आवाज़ में हल्की सी नॉइज़ आ रही होगी तो वो इस माइक की गलती नहीं है, वो मेरा पीसी चल रहा है, तो अगर मैं इसको ऑफ कर दूंगा तो मैं आवाज़ रिकॉर्ड नहीं कर पाऊँगा, तो आपको समझ लेना होगा कि वो आवाज़ इससे आ रही है। कार्डियोइड पोलर पैटर्न मिलता है, मतलब कि ये हार्ट शेप्ड पोलर पैटर्न है, मतलब इस माइक के पीछे जो हो रहा होगा उसकी आवाज़ इतनी अच्छे से पिकअप नहीं करेगा जो कि इस माइक के आगे हो रहा होगा। और एक बार आपको मैं टेस्ट दे दूँ तो अगर मैं इस Microphone के साइड में जाता हूँ तो आपको कुछ ऐसी आवाज़ मिलती है, और अगर मैं इस Microphone के इस साइड में जाता हूँ कुछ ऐसी आवाज़ मिलती है, और अगर मैं इस माइक के टॉप में जाता हूँ तो कुछ इस टाइप की आवाज़ मिलती है, और अगर मैं इस Microphone के पीछे जाऊँगा तो आपको कुछ इस टाइप की आवाज़ मिलेगी। तो यही था मेरा पोलर पैटर्न टेस्ट। इस Microphone की आवाज़ काफ़ी ज़्यादा बैलेंस्ड आती है, मतलब कि इसके अंदर बेस बूस्ट नहीं किया या हाइस बूस्ट नहीं किया, मिड बूस्ट नहीं किया, काफ़ी ज़्यादा क्लीन और बैलेंस्ड आवाज़ आती है। और चाहो तो आप इसके ऊपर एक EQ लगा सकते हो, तो अगर मैं EQ लगाऊँ तो इसकी आवाज़ कुछ ऐसी हो जाती है, तो इसमें आप हल्का फुल्का एनहांसमेंट भी कर सकते हो अगर आप चाहो तो। इसकी सेल्फ नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा कम है, मतलब बहुत ज़्यादा कम इसकी नॉइज़ है। तो अगर ये पीसी ऑफ होता तो आपको इस Microphone के अंदर कुछ भी नहीं सुनाई देता, एकदम साइलेंट आवाज़ आती जितना आपका साइलेंट कमरा हो। और फिर ये Condenser Microphone है तो ये बहुत ज़्यादा डिटेल्स कैच करता है। अगर आपको नहीं पता तो दो टाइप्स के Microphone मोस्टली यूज़ होते हैं गेमिंग और इस टाइप के सेटअप के अंदर। एक होता है डायनामिक Microphone, उसके एग्जांपल्स हो जो आप स्टेज माइक्स देखते हो या फिर श्योर का SM7B या फिर रोड का पॉड माइक जो आता है, वो सब डायनामिक माइक्रोफोन्स होते हैं। तो वो काफ़ी ज़्यादा आपकी इस एरिया में आवाज़ अच्छे से पिकअप करते हैं। फिर जितना आप दूर जाओगे उन Microphone से उनकी आवाज़ उतनी ही कम होती रहेगी और उन माइक्रोफोन्स में उतनी डिटेल नहीं कैच होती है, पर वो नॉइज़ कैंसिलेशन में काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। पर Condenser Microphones का ये है कि ये डिटेल और वॉइस क्वालिटी काफ़ी अच्छे से पकड़ पाते हैं, पर फिर इसका एक ड्रॉबैक हो जाता है कि आपको सब कुछ सुनाई देने लगता है। तो आप जब भी अच्छे रिकॉर्डिंग स्टूडियोज़ में देखोगे तो मोस्ट प्रोबेबली Condenser Microphones ही यूज़ हो रहे होंगे वहाँ पर। पर कंडेंसर होने का फिर ये भी फ़ायदा है कि आपको ज़्यादा डिटेल्स मिल रही हैं, तो आपको मेरी आवाज़ एकदम क्लियर सुनाई दे रही है, और अगर मैं कुछ भी यहाँ पर आवाज़ें निकालूँ तो सब कुछ एकदम क्लियर सुनाई दे रहा होगा। नेक्स्ट इसका पूरा पैकेज का फीचर है कि आपको जो भी चाहिए सब कुछ बॉक्स के अंदर मिलता है। केबल टाइज तक मिलती हैं आपको, तो आपको जिप टाइज और ये सब नहीं लगानी पड़ेंगी। साथ में आपको दो वेलक्रो की केबल टाइज मिलती हैं और आपको माइक स्टैंड सब कुछ मिल जाता है साथ में, तो आपको कुछ एक्स्ट्रा लेने की ज़रूरत नहीं है। यूएसबी पावर्ड है, तो इसका मतलब आपको कोई फैंटम पावर, कुछ ऑडियो इंटरफेस कुछ भी नहीं लगाना होगा, तो आपको सीधा बस अपने पीसी से प्लग करना है और इसकी आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगी। और यूएसबी होने का फ़ायदा ये है कि ये स्मार्टफोन्स के अंदर भी काफ़ी अच्छी आवाज़ देता है, तो आपको अपने स्मार्टफोन के ऑडियो जैक पर रिलाई नहीं करना होगा कि वो अच्छा है या नहीं, क्योंकि यूएसबी ओटीजी से सारे फ़ोन्स अच्छी आवाज़ देंगे। मेटल बॉडी मिलती है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखता है। तो अगर आप ये वाला पॉप फिल्टर की जगह वो वाला दूसरा वाला पॉप फिल्टर यूज़ कर रहे होगे तो आपका माइक स्ट्रीम पे ऐसा दिखेगा, जो कि काफ़ी अच्छा लुक देता है, काफ़ी क्लीन लुक है इस Microphone का। और फ्लॉज की बात करें तो इसके अंदर मुझे सिर्फ दो ही फ्लॉज मिले हैं। अब आप उनको फ्लॉज बोल सकते हो, नहीं बोल सकते हो कि ये एक तरीके से फीचर भी है। ये Microphone काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव, तो अगर इस Microphone के मैं बहुत ज़्यादा क्लोज आ जाऊँ, मतलब एकदम टच कर रहा हूँ कैप्सूल को, कैप्सूल को नहीं, इसका जो आउटर मैश है उसको टच कर रहा हूँ, तो काफ़ी डिस्टॉर्ट होती है आवाज़। तो अगर मैं आपको सुनाऊँ तो कुछ ऐसा डिस्टॉर्शन आता है, इसकी आवाज़ में हल्का फुल्का आता है।
तो मोस्ट प्रोबेबली आप इससे चिपक के तो बात नहीं कर रहे होगे, क्योंकि Condenser Microphone है तो आप दूर, थोड़ा सा दूर बैठ के बात कर सकते हो, तो इतने डिस्टेंस पे तो बहुत बढ़िया आवाज़ आती है। और मुझे पता नहीं मैंने दो फ्लॉज की बोला क्योंकि मुझे एक ही फ्लॉज पता है, तो वही मैं सोच रहा था दूसरा क्या था। बाकी ये Microphone काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और मैं इसको कंटिन्यू करूँगा यूज़ करना। और thanks to Maono for sending me this microphone. और BM800 जो है वो अब रिटायर हो रहा है, किसी को चाहिए हो तो डीएम कर देना, मैं भेज दूँगा। <laughs> यूज़ करने लायक नहीं है वो, नहीं भेज सकता मैं। सो this minute guys, अगर आपको ये Microphone खरीदना है या फिर इसके थोड़े बजट ऑप्शंस भी खरीदने हैं तो आप मेरा लिंक यूज़ कर सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। और फिर अगर आपको इस Microphone के बारे में कोई और डाउट्स भी हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं उनका आंसर कर दूंगा। और अगर आप मुझे इंस्टा फॉलो नहीं कर रहे हो तो आप फॉलो कर सकते हो एट Ivan Singh आई जी। और this minute thanks for watching and I talk to you guys in the next video. Till then peace out. और हाँ, मैं इसी सेटअप पे अपने सारे वीडियो बनाने वाला हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बढ़िया दिखता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।